तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ WhatsApp का एक नया अपडेट और एक नया फीचर लॉन्च किया गया है, उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों आपको पता होगा अभी कुछ टाइम से पहले WhatsApp के साथ कुछ इशू चल रहे थे प्राइवेसी को लेकर, जब उन्होंने अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी ली और बहुत सारे डाउट्स चल रहे थे और उसी टाइम कुछ चैट्स भी लीक होने लगी थी गूगल पर। उसका लोगों के मन में बहुत ज़्यादा उसके डर आ गया था कि हमारी चैट्स या फोटोज़ या वीडियोज़ कुछ भी लीक हो सकता है। तो उसी को लेके उन्होंने कुछ सिक्योरिटी को लेके आज कुछ नया फीचर को ऐड किया गया है, जिसको उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट में खुद ट्वीट करके बताया कि ये नया फीचर हमने रोल आउट कर दिया गया है। इसका स्क्रीनशॉट मैं आपको यहाँ लगा दूंगा, आप चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ क्या लिखा हुआ है, today we are starting a roll out of a new security feature for WhatsApp web and desktop, face and fingerprint unlock when linking. अगर आप अपने WhatsApp ऐप आपने अगर यूज़ करा होगा, आपको पता होगा WhatsApp ऐप पे आप क्या कर सकते थे, आप अपने लैपटॉप या अपने कहीं भी सिस्टम पे web, web dot WhatsApp dot com खोल के अपने WhatsApp को वहाँ पर इजीली चला सकते थे। आप उसके अंदर एक कोई भी अगर आपका WhatsApp यूज़ करता था, कोई भी उसको क्यू आर कोड को स्कैन करके कोई भी कहीं भी उसको खोल सकता था। बट अब उसमें एक नई सिक्योरिटी लेयर ऐड कर दी गई है। अब अगर आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आपके फिंगरप्रिंट लगेगा, उसके बाद आप वहाँ पर क्यू आर कोड स्कैन करके वहाँ पर आपका WhatsApp एक्सेस हो पाएगा। मतलब सिक्योरिटी लेवल दे दिया। और अगर आप आईफोन यूज़र हैं तो वहाँ पर आपको आईफोन यूज़र है तो आपको अपनी फेस आईडी देनी होगी तो ही ये वर्क करेगा। तो ये लेटेस्ट अपडेट में लोगों को आ गया है, अभी बीटा यूज़र के लिए आया, अभी कुछ टाइम बाद ये नॉर्मल यूज़र के लिए भी रोल आउट होना चालू हो जाएगा। इस तो, तो इस फीचर का नाम उन्होंने नाम रखा है लिंक का डिवाइस। अगर WhatsApp ऐप में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिलने वाला है, एक नया पूरा लेआउट मिलने वाला है। अब लिंक डिवाइस वहाँ पर लिखने आएगा, आपको मिलेगा लिंक का डिवाइस। तो उस ऑप्शन के थ्रू आप अपने WhatsApp वहाँ पर जाएंगे। वहाँ पर जाने के बाद जैसे ही आप लिंक का डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना ऑथेंटिकेशन देना पड़ेगा। अगर आप एंड्रॉइड यूज़र हैं तो बाय फिंगरप्रिंट, और अगर आप आईफोन यूज़र हैं तो बाय फेस, फेस आईडी। तो आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे क्यू आर कोड का कैमरा ओपन हो जाएगा। आपको Q R code, Q R code को स्कैन करना होगा और उसके बाद आपका वहाँ पर WhatsApp एक्सेस हो जाएगा। और साथ साथ उन्होंने ट्विटर पे ट्वीट करने पे बाद क्या लिखा गया है कि हम आपकी ना फेस आईडी ना आपकी फिंगर आईडी को हम अपने पास कैप्चर रखेंगे, ये सिर्फ आपके पास रहेगी। उन्होंने ये ट्विटर पर साथ साथ मेंशन करा है, उसी के नीचे आपको दिख रहा होगा यहाँ साफ साफ लिखा है WhatsApp does not see your face और फिंगरप्रिंट डेटा, हम आपके डेटा को नहीं यूज़ करेंगे फिंगरप्रिंट और जो कि आपका फेस आईडी का। तो ये उन्होंने लिखा है। दोस्तों आगे मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको ये ऑप्शन मिलेगा और कैसे उसका यूज़ करते हैं। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको नए फीचर के लिए आपको सबसे पहले अपने WhatsApp को अपडेट करना होगा। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप WhatsApp को ओपन करेंगे, यहाँ पर जाएंगे आप थ्री डॉट्स में, यहाँ WhatsApp वेब में जाएंगे तो आपको देखेंगे यहाँ पर पूरा नया ऑप्शन मिल रहा है use WhatsApp on other devices करके, और नीचे आपको लिंक ए डिवाइस का ऑप्शन मिल रहा है जो कि पहले नहीं आता। पहले सिंपल ही आपका क्यू आर कोड ओपन हो जाता था और आपको सिंपल स्कैन करके वो लिंक हो जाता था।
तो यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ मांगेगा unlock to link a device. आप जैसे यहाँ पर देख रहे हैं मिल रहा है स्क्रीन स्कैन your fingerprint मांग रहा है। अगर आप आईफोन यूज़र होंगे तो आपसे यहाँ फेस आईडी मांगेगा, उसके बाद ही वर्क करेगा। जैसे ही आप ये ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद देखेंगे कैमरा ऑन हो जाएगा और ऊपर आपको दिख रहा होगा वेब डॉट whatsapp का ऑप्शन भी मिल रहा है कि यहाँ जाके आपको स्कैन करना है। इससे क्या होगा दोस्तों, जो जो भी आपका कोई पर्सन या कोई भी लोग आपका मोबाइल लेके कहीं भी स्कैन कर लेते थे, आपको पता भी नहीं चलता था, तो आप जब तक आप ऑथेंटिकेट नहीं करेंगे वो वहाँ पर एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो ये सिक्योरिटी लेवल के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। एक चीज़ और दोस्तों, अगर ये ऑप्शन अगर आपके पास अभी इनेबल नहीं हो रहा है या होने के बाद आपके पास फेस आईडी या फिंगरप्रिंट नहीं मांग रहा है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा यहाँ पर सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ जाना है अकाउंट में। अकाउंट में जाने के बाद आपको जाना है प्राइवेसी में और सबसे नीचे आपको मिल रहा होगा फिंगरप्रिंट अनलॉक का। आपको पहले इसको इनेबल करना होगा। इनेबल करने से क्या होगा, आपकी जो फिंगरप्रिंट की परमिशन है उसके बाद चली जाएगी, तो वो वहाँ पर वर्क करने लग जाएगा। जैसे मेरे पास यहाँ पहले से मैं चलाता था इसलिए मेरी फिंगरप्रिंट उसके बाद एक्सेस थी, इसलिए वो चल रहा है। तो आप देखेंगे आप चालू करने के बाद फिर वहाँ पर जाएंगे, यहाँ व्हाट्सअप वेब पर जाएंगे, यहाँ लिंक का डिवाइस करेंगे तो आपसे यहाँ दो बार मांगेगा, एक बार पहले फिर दूसरी बार फिर मांगेगा, तो ही यहाँ पर कैमरा ऑन होगा, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर है। सिक्योरिटी के लिहाज से देखा जाए तो बहुत ही अच्छा फीचर है, ये पहले आना चाहिए था बट अब ये आ गया है तो अच्छा फीचर है। क्यों लोगों ने इसका बहुत मिसयूज़ भी करा है, बट ये अच्छा फीचर है दोस्तों। आप comment करके ज़रूर बताएं कि आपको ये फीचर कैसा लगा। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूले और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूले। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।